आपका स्वागत है द रणवीर शो क्लिप्स में। बस देखते रहो और सीखते रहो। हमने इस सब्जेक्ट को लेकर एक Hindi एपिसोड बनाया नहीं है, तो ये शायद हमारा पहला Astrology का Hindi एपिसोड रहेगा। मैं Jyotish के बारे में एकदम एबीसी से सीखना चाहूंगा आज आपके थ्रू अरुण भाई। तो पहली चीज आप क्या समझाओगे हमें?
ये शुरू करने से पहले आ, मैं चाहूँगा कि हम श्री गणेश जी को याद करें और उनका एक मंत्र, वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
जी।
जय श्री गणेश।
जय श्री गणेश।
सो Jyotish के अब हम यहाँ पे बात शुरू कर सकते हैं। आ, सबसे पहले Jyotish है क्या, ये समझना चाहिए।
जी।
ये कोई उपायों का खजाना नहीं है, ये ज़िंदगी बदलने का कोई टूल नहीं है। Jyotish अपार ब्रह्मांड और सूक्ष्म संसार के बीच का कनेक्शन है। अपार ब्रह्मांड में जो डांस हो रहा है और आपके अंदर के ब्रह्मांड में जो डांस हो रहा है, इसके बीच का कनेक्शन है। ये फेट और फ्री विल के बीच की एक डोर है। It is a cosmic dance of star, planets, nakshatras. And astrology is not a science, it is a art. A art which chooses their artist very carefully. हर किसी के पास Jyotish जाता नहीं है और हर कोई इसे अपना भी नहीं सकता। बहुत सेलेक्टेड लोगों को ये चूज करता है ये सब्जेक्ट। इसको समझना on the one hand is very easy, पर ये दो प्लस दो चार नहीं है। और on the other hand it is very tough. Tough तब हो जाएगा Astrology जब आप इसको मैनिपुलेट करना चाहोगे या अपने फ़ायदे के लिए यूज़ करना चाहोगे या दूसरे को परेशान करने के लिए यूज़ करना चाहोगे।
दूसरे को परेशान करने के लिए?
यस।
मतलब?
फॉर एग्जाम्पल, आप आए मेरे पास कि एक्स वाई जेड प्रॉब्लम है और मैं चाहूँ कि मेरे कुछ माल प्रैक्टिसेस कर लेता हूँ, मैं आपके साथ आपको गुमराह कर देता हूँ, या फिर मैं बेमन से आपकी Kundli देख रहा हूँ। ये भी बहुत ज़्यादा, जैसे कोई भी आर्टिस्ट ना ऐसे पेंटिंग बेमन से नहीं बना सकता, कभी वो पॉपुलर नहीं होगा।
जी।
ऐसे बेमन से अगर Kundli देख रहे हो ना तो भी आपके पास नहीं आएगी, आपकी Predictions बेसिकली गलत हो जाएगी। तो बेसिकली मेरे हिसाब से Jyotish की डेफिनेशन है, पूरे Astrology में बारह नौ बारह का खेल है। बारह राशियाँ हैं हमारी, बारह हाउसेज हैं एंड नाइन Planets हैं। सो इनका जो कॉम्बिनेशन है, परमुटेशन, यही Astrology है, ठीक है।
जी।
एंड शुरुआत Astrology में हमें समझने से करनी चाहिए जो Zodiac बेल्ट है हमारे सोलर सिस्टम में, ये 360 का एक एंगल माना गया, उसके बाद इसको बारह बराबर भागों में डिवाइड किया गया और हर एक पार्ट को एक Zodiac का नाम दिया गया। Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, उससे करते करते एक्वेरियस एंड पाइसेस, ये राशियां हैं, ठीक है।
मतलब हमारे आसमान में जो तारे दिखाई देते हैं या हमारे पूरे आसमान को बारह हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया।
फॉर एग्जाम्पल इसको ऐसे समझेंगे कि मुझे मुंबई आना है, मुझे रणवीर जी के पॉडकास्ट पे आना है, तो I have a address Mumbai में, वर्सोवा में यहाँ पर इस बिल्डिंग में मुझे रणवीर मिल जाएंगे, पर मुझे अगर किसी प्लेनेट की पोजीशन जाननी है तो do I have a map?
जी।
क्या मेरे पास नक्शा है, क्या मेरे पास एड्रेस है? तो नहीं था। तो इसको एक क्रिएट किया गया एक नक्शा कि अब हम बोल सकते हैं कि मंगल जो है या मार्स जो है वो एरीज में बैठा है, तो आइडिया लग जाएगा अच्छा एरीज तो यहाँ पे होता, मंगल यहाँ बैठा होगा।
मतलब जो जो आप कह रहे हो एरीज में बैठा होगा, यानी कि तारे फिक्स्ड होते हैं to a large degree.
Yes,
तारे फिक्स्ड होते हैं आपके आसमान के मैप में, और Planets, सन, राहु केतु ये मूव करते रहते हैं।
ये करेक्ट, हाँ यस, जैसे मुंबई फिक्स है, ठीक है, तो वैसे ही एरीज फिक्स है, वो नहीं मूव करेगा, ठीक है, वहाँ पे प्लेनेट मूव करते चले जाएंगे।
ओके जी।
तो जब आप प्रकट होते हो उस धरती में, यानी कि जब आप जन्म लेते हो, तो वही चीज़ों को प्रिंट कर दिया जाता है, जिसे हम Kundli बोलते हैं। कि जब आप पैदा हुए तो, तो शनि धनु राशि में थे, गुरु मेष राशि में थे, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो बेसिकली जो आपका Horoscope होता है, it is a representation of whole the sky. उस समय कौन सा प्लेनेट कहाँ पे किस पे था, तो वो एक मैप है पूरा।
हम्म।
उस मैप की स्टडी Astrology है कि वो ह्यूमन लाइफ पे कैसे इफेक्ट करेगी। ये Jyotish है।
हम्म। ओके, आ, तो बारह हाउसेस होते हैं, यानी कि आसमान को बारह हिस्सों में बांटा जाता है, और इनके अलावा फिर सन, जुपिटर, जितने भी Planets होते हैं उनको वहाँ अरेंज किया जाता है मैप के अकॉर्डिंग कि जन्म के टाइम क्या हो रहा था आसमान में।
हम्म करेक्ट।
अभी अलग अलग कॉम्बिनेशंस की वजह से और अलग अलग पोजिशनिंग की वजह से अलग अलग चीज़ें हो सकती हैं।
हम्म जैसे इसको और डिटेल में समझे, बस इतना ही समझना है कि एक नक्शा है, नक्शे के ऊपर Planets चल रहे थे, आपने जन्म लिया, जहाँ पे वो प्लेनेट रुका हुआ तो वो हमने लिख दिया, आपकी Kundli बन गई, ठीक है।
जी।
अभी आप मुझे बुलाओ कि अरुण भाई मुंबई आ जाओ, तो मैं मुंबई आ गया, अब एयरपोर्ट पे आप तो मिलोगे नहीं मुझे, तो फिर आप कहोगे अरे मुंबई में वर्सोवा में आ जाओ, तो मैं वर्सोवा में आ गया, अब यहाँ भी आप नहीं मिलोगे। फिर आप एक बिल्डिंग का नाम बताओगे, फ्लोर बताओगे, तब मैं मिलूंगा आपको, तब आप हम मिलन हो पाएगा हमारा। ऐसे ही सिर्फ राशि से प्लेनेट की एक्यूरेट पोजीशन नहीं पता चल रही थी कि यार एरिस तो इतना बड़ा है, मंगल यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, क्या करें। तो फिर इसको फिर से डिवाइड किया गया ट्वेंटी सेवन पार्ट्स में, जिसको नाम दिया गया नक्षत्रा। अश्विनी, भरणी, कृतिका, रोहिणी, मृगशीर्ष, आर्द्रा, पुनर्वसु, पुष्य, आश्लेषा, मघा, पूर्वा फाल्गुनी, उत्तरा फाल्गुनी, हस्त, चित्रा, स्वाति, ऐसे करके ट्वेंटी सेवन नक्षत्र बांटे गए। तो हर राशि में नाइन नक्षत्र के पद आ जाते हैं, ठीक है। अब और ज़्यादा एक्यूरेट पता चल गया कि एरिस में मंगल अश्विनी नक्षत्र में बैठा हुआ है, तो अब एरिस इतना बड़ा था तो अब हम और छोटे चले गए। देन अभी भी अभी हम वर्सोवा आ गए हैं, अभी बिल्डिंग नहीं पहुंचे हैं। तो बिल्डिंग पहुंचने के लिए इन नक्षत्रों का जो पूरा एक एरिया था इसको बराबर चार भागों में डिवाइड किया गया। जैसे एक नक्षत्र का नाम है अश्विनी, तो अश्विनी वन, अश्विनी टू, अश्विनी थ्री, अश्विनी फोर, ऐसे एक नक्षत्र में चार पद हुए।
ठीक है, अब मुझे किसी प्लेनेट की लोकेशन पता करनी है, ठीक है, तो मेष राशि में अश्विनी नक्षत्र के दूसरे पद में मंगल बैठा हुआ है, तो ये और ज़्यादा एक्यूरेट प्लेनेट की पोजीशन पता चल गई हमें। तो ये बेसिकली ऐसे बनाया गया था जब बिल्कुल टेलीस्कोप नहीं होते थे, नथिंग, कुछ भी नहीं था अराउंड, तो Planets की पोजीशन एक्यूरेट हमें पता चल जाए। तो ये वो Science था, ये वो जो हज़ारों सालों पहले डेवलप किया गया, और अब उसको Astrology की ये Planets, जैसे हम दो Planets को तो देखते हैं हमारी लाइफ पे असर डाल रहे हैं, सूर्य और चंद्रमा, उनके बगैर लाइफ को इमेजिन करना भी पॉसिबल नहीं है। तो ये बाकी के Planets क्या असर नहीं डाल रहे हैं? डाल रहे हैं। इसी को एक्सप्लोर करता है Jyotish. जैसे अभी हम Planets पे जब आएंगे ना, तो there are lots of stories, ठीक है, जो प्लेनेट से रिलेटेड है, राहु से, केतु से, तो हम उसको और अच्छे से समझेंगे प्लेनेट का बिहेवियर, फिर हम अपने आप को बेहतर समझेंगे।
जी।
जैसे Jyotish कभी जीवन बदलता नहीं है, Jyotish हमेशा जीवन संवारता है।
हम्म।
आप कभी भी इवेंट चेंज नहीं कर पाओगे, वो सिर्फ श्री हरि करेंगे।
वाह।
आप सिर्फ उस इवेंट को समझ कर अपने आप को बदल पाओगे। तो Jyotish कभी इसलिए बना ही नहीं था कि आप कुछ बदल दो जाके कि ये साथ होने वाला है, इसको नहीं होने देंगे। नो, ये अगर हम करने लग गए हम भगवान नहीं बन जाएंगे।
एक साल में कितने लोगों के चार्ट्स पढ़ते हो आप?
पर डे बेसिस पे टेन,
Per day ten, three six five zero.
और अभी तक मैं डेढ़ लाख से ज़्यादा लोगों के Chart पढ़ चुका हूँ।
डेढ़ लाख लोगों के चार्ट्स पढ़े आपने।
हाँ,
आपसे मैं ये पूछना चाहूँगा कि क्या एक इंसान की किस्मत होती है या नहीं होती?
मैं ये कहना चाहूँगा सिर्फ किस्मत होती है और कुछ नहीं होता। आपकी हाइट आपकी मेहनत नहीं थी, आपके फादर आपके मदर आपकी मेहनत नहीं थी, आपकी एजुकेशन आप कहाँ पे किस स्कूल में पढ़ेंगे, आपके पास सेंसेस नहीं थे डिसाइड करने के लिए। It's all fate. But जब मैं ये आपसे कहूँगा तो बड़ा कमज़ोर फील होगा, बड़ा पावरलेस महसूस होगा कि यार ये क्या, जब सब कुछ किस्मत है तो मेरे हाथ में क्या है। इसीलिए मेरे it is just my opinion कि है तो सब कुछ फेट, आप खेल रहे हो, ओके, थोड़ी थोड़ी चॉइसेस आपको दी जाती हैं। जैसे आपकी हाइट की चॉइस आपको नहीं दी गई, बट आपके पेट की चॉइस आपको दी गई है कि वो मोटा या पतला आप कर सकते हो विद थ्रू दी एक्शंस। तो थोड़ी चॉइसेस आपको दी गई हैं। यहाँ पर आप कह सकते हो you are the captain of your fate, you are a master of your soul, life is coming out of you not to you.
hmm.
So यहाँ पे ये आप चीज़ मान सकते हो, बट ये बड़ी लिमिटेड चीज़ें हैं। और कोइंसिडेंसेस जिन्हें हम इत्तेफाक कहते हैं, अगर हम इसे एम्ब्रेस करना सीख जाएं, लाइफ बहुत ईजी हो जाती है। इसको मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूंगा। हमारे लाइफ में जो इवेंट होते हैं ना, हमें अच्छे या बुरे लगने लग जाते हैं। हम उसे एक चश्मे से डिकोड कर रहे हैं कि अच्छा है ये बुरा है, बट एक्चुअल में वो इवेंट होना था। जब आप Jyotish को इन डेप्थ पढ़ते हो तो एक लड़का आएगा, वो गाड़ी से ठोक कर जाएगा, आपके पैर में चोट लगेगी, उसके बाद आपकी जॉब लगेगी। ये एक फेट है जो मंगल करवा रहा है आपसे।
एक ब्रेकअप होगा, उसके बाद आपको गुस्सा आएगा, फिर ठुकरा के मेरा प्यार तू इंतकाम देखेगी, आप आईएएस बनोगे। सो जो छोटे छोटे इवेंट्स हैं ना, ये सब प्रीडेस्टाइंड है, ये फेट है आपका, ये होगा और उसके बाद कुछ और होगा। आज इस जॉब में जाकर आपको बहुत बुरा लग रहा है, यार इससे अच्छी तो मेरी पहली वाली नौकरी थी, पर इसी नौकरी में लगे रहने से, लगे रहने से, लगे रहने से ज़्यादा अपॉर्चुनिटी Future में मिलेंगी। तो ये सब हम फेट के इशारों पे ही नाच रहे हैं, पर इसे एक्सेप्ट करना बड़ा कमज़ोर महसूस करवाता है। इसीलिए हम कहते हैं कि you can control your destiny, but क्या सच में कर सकते हो? विवाद वाला विषय है।
<laughs> क्या बहुत ज़्यादा मेडिटेशन, बहुत ज़्यादा पूजा पाठ से, बहुत ज़्यादा तंत्र से या बहुत ज़्यादा पुण्य से आपकी किस्मत बदल सकती है?
जो Planets होते हैं रणवीर जी, ये आपसे रिएक्शन चाहते हैं कि जस्ट डू अ रिएक्शन, उसके बाद मैं अपना खेल खेलता हूँ। राहु की दशा चलती है तो यूजुअली लोगों का दिमाग खराब हो जाता है, वो बहुत सोचते करते कुछ नहीं है। ये एक रिएक्शन है सिचुएशन का, आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स का। When you do lots of sadhana, lots of meditation, जैसे जो साधु अघोरी लोग होते हैं ना, ये बहुत एक साधना के लेवल पे क्या, इन्होंने क्या किया है, अपनी बहुत मेहनत से अपने रिएक्शंस को कंट्रोल किया है कि यार मेरे मुंह पे तुम थूक रहे हो, पर मैं गुस्सा करूंगा नहीं करूंगा, अब मेरे हाथ में है, माइंडसेट। तो जब आप इस लेवल पे पहुंचते हो, देन I can say कि Astrology आप पे काम नहीं करती। ओके, बट आप साधना करोगे, आप मेडिटेशन पे जाओगे, आप स्पिरिचुअलिटी में जाओगे, ये भी प्रीडेस्टाइंड है। कई लोगों के चार्ट्स में पहले से होता है, कितने बड़े बड़े मॉन्क हुए कि आप तो पैदा ही हुए हो लोगों को इनलाइटन करने के लिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर भी वही कहूँगा कि डेस्टाइन था, Destiny में था, आप यहाँ पहुँचोगे, आप ये करोगे और ये करने के बाद आप अपने सेंसेस को कंट्रोल करोगे, विच इज़ मतलब हम बात कर रहे हैं बहुत अपर लेवल की, वहाँ पर शायद नॉर्मल ह्यूमन बीइंग कभी पहुँच नहीं पाते। जैसे Jyotish का एंड गोल की आप बात करोगे ना कि what is the end goal of astrology, ये क्या है, ये आपको अमीर बनाने के लिए या आपको स्पिरिचुअल बनाने के लिए है, किस चीज़ के लिए? तो Jyotish एज अ सब्जेक्ट ये स्पिरिचुअल और मेटलिस्टिक के बीच का कॉम्बो है, जो ये कहता है कि भाई तुम्हें अमीर बनना है, तुम्हें तुम्हें लगता है पैसे में खुशी है, पैसे में तुम संतुष्ट हो जाओ, चलो ठीक है एक्सपीरियंस कर लो।
<laughs>
तुम्हें लगता है सुंदर बीवी मिल जाएगी, मजा खूब आएगा, बहुत तारीफ होगी, चलो ठीक है ये भी एक्सपीरियंस कर लो। क्योंकि तुम जब एक्सपीरियंस कर लोगे ना इसे, तब तुम्हें पता चल जाएगा कुछ नहीं है ये। तो Jyotish का एंड गोल ये है कि आप इन सारी चीज़ों को एक बार समझ लो, देख लो, महसूस कर लो, भोग लो, उसके बाद आप कहो यार इसमें तो कुछ था ही नहीं। तो Astrology का एंड गोल यहाँ पर आके सेट हो जाता है कि ये आपको इस तरह से साधना या स्पिरिचुअलिटी की तरफ ले जाता है भाई कि आप भोग लो भाई, खुश हो जाओ, ठीक है, और खुद ही रियलाइज़ कर लो। जैसे जिनके पास पैसा बहुत होता है ना, धन आ जाता है ना, क्या खुश हैं वो?
नहीं खुश हैं, क्योंकि उन्हें तब रियलाइज़ हो गया कि जब ज़िंदगी भर की दौड़ मैंने कर दी सौ करोड़, हज़ार करोड़, पाँच हज़ार करोड़ के लिए, पर जब ये अचीव हो गया ना तब पता चला मज़ा नहीं है इसमें। बड़ी अच्छी सी एक लाइन है कि ज़िंदगी एक जादू का खिलौना है, मिल जाए तो मिट्टी है, ना मिले तो सोना है।
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।